हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Infinix Note11s में और Poco x2 में और देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। तो इन्फिनिक्स की है 6.95 इंच की, पोको की है 6.67 इंच की और दोनों फ़ोनों का रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और दोनों फ़ोनों में आपको I P S L C display मिलती है और दोनों में ही आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है और दोनों में ही आपको पंच होल कैमरा मिलता है। और बात कर लेते हैं प्रोसेसर की, तो इन्फिनिक्स का मिलता है आपको मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो पाँच का हार्ड ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। पोको का जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी का, सी पी यू है two point two का हार्ड ऑक्टा कोर का, एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ अठारह का। प्रोसेसर क्वालिटी में पोको बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरे की, तो इन्फिनिक्स का मिलता है आपको ट्रिपल, मेन कैमरा है पचास का, पोको का है क्वाड में, मेन जो कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का, फिर टू का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो इन्फिनिक्स का आपको मिलता है सोलह का, पोको का है डुअल ट्वेंटी प्लस टू का और कैमरा की क्वालिटी में पोको बेस्ट है। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, इन्फिनिक्स में है पाँच हज़ार एम एच की, पोको में है साढ़े चार हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात की जाए चार्जर की, इन्फिनिक्स में है तैंतीस वाट का, पोको में है सत्ताईस वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। इन्फिनिक्स में आपको दो सिम और साथ में एसडी कार्ड का ऑप्शन मिलता है। पोको में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती। दोनों में रैम सेम है छः जी बी और आठ जी बी की, मेमोरी सेम है चौंसठ जी बी अट्ठाईस जी बी की। दोनों में ही आपको एंड्रॉइड इलेवन मिलता है। बात कर लेते हैं प्राइस की, तो इन्फिनिक्स का है स्टार्टिंग प्राइस बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, पोको का है स्टार्टिंग प्राइस पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।